कहानी का नाम है टिफन प्यारे बच्चों क्या आप मुझे जानते हैं मेरा नाम टिफन है और बच्चे मुझे प्यार से लंच बॉक्स भी कहते हैं पहले जमाने में मुझे लकडी या फिर स्टील से बनाया जाता था आपने अपने घर में अपने दादा का पुराना लंच बॉक्स तो देखा ही होगा वो बिलकुल इस तरह का होता है याद आया लेकिन आज कल मुझे रंग बरंगे प्लास्टिक और मुख्तलिफ डिजाइन्स में बनाया जाता है आये मैं आपको अपनी आपिती सुना आज से तक्रीबन एक साल पहले मुझे एक कारखाने में बनाया गया था वहाँ मेरे एड़केट उपर नीचे बहुत से डब्बे पड़े हुए थे मेरे नीचे एक छोटा सा डब्बा दबा हुआ जीख रहा था खुदा के लिए मुझे बाहर निकालो मेरा दम गुठ रहा है हटो हटो ना मेरे दाए तरफ पड़ा एक डबा हस हस के गह रहा था हाँ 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 देखो मैं कितना खुबसूरत हुना मेरे जिसम पर कितने खुबसूरत फूल बने हुए है हाँ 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 इसकी बात सुलकर मैंने खुद को गोर से दिखा मेरे जिसम पर नने मुने कार्टोन बने हुए थे और लिखा था डिस्नी लेंड जब कमरे में बहुत सारे डबे तयार हो गए फिर एक दिन हम्यारे जिसमों पर हिफाफे चड़ा कर कत्य के डब्यों में बंद कर दिया अंधर बहुत थंधेरा और घुटन थी मुझे तो ड़र भी बहुत लग रहा था कुछ भी समझ नहीं आ रहा था कि हमारे साथ हूँ क्या रहा है हिचकोली इतने जोर जोर के लग रहे थे कि हर एक जोर दुख रहा था अल्ला अल्ला करके वो दिन भी आही गया जब मुझे इस जब्य से निकाल कर अल्मारी में रख दिया मैंने इधर उदर देखा ये एक बहुत बड़ी दुकान थी लोग आ जा रहे थे कभी कबार कुछ लोगों ने मुझे शोपर से निकाल कर भी देखा और फिर वापिस रख दिया पता नहीं वो क्या डूंडना चाह रहे थे एक दिन एक बच्चा आया इसने खाने के कई डबे देखे और फिर मुझे देखकर खुश हो गया अमी अमी मुझे ये वाला चाहिए इस पर मेरे पसंदीदा काटून भी बने हुए है इसकी अमी ने मुझे खोल कर देखा और बोली हाँ हसन ये ठीक है शायद उन्हें मैं पसंद आ गया था यो मैं हसन के घर आ गया हसन मुझे बहुत प्यार से रखता मुझे संभाल संभाल का रखता जब वो अपने नरम नरम उंगिया मेरे जिसम पर फेड़ता तो मुझे गुदगुदी होती आली को ये अमी मुझे नहलाती खुश करती और मेरे अंदर टिशू पेपर रखती और मज़े मज़े के खाने की चीज़ों कभी पिज़ा, कभी बर्गर, कभी फ्राइज, तो कभी ब्रेड के इन खानों के खुश्बुएं अब तक मेरी एक एक रख में समाई हुई है हसन की अमी हसन का बहुत खयाल रखती हसन भी मेरा बहुत खयाल रखता इस्तमाल करता फिर साफ करके बैग में संभाल कर रख लेता एक दिन हसन की बेहन सारा ने मुझ पर पैंसल से कुछ लिखने की कोशिश की तो हसन ने उसे फॉरन रुका ना सारा ना करो वो गंदा हो जाएगा एक दिन हसन की अमी ने उसे केक बना कर दिया खाने की वक्फे में हसन ने सब बच्चों को केक की पेशकश की जब सब बच्चे के खा रहे थे तो हसन किसी बच्चे के बुलाने पर जुमात से बाहर चला गया बच्चों ने मज़े ले लेकर हसन के इससे का भी केक खा लिया फिर एक बच्चे ने मुझे दूसरे बच्चे की तरफ उचाला बस फिर तो खेली शुरू हो गया हाँ खेर मुझे भी बहुत मजा रहा था आइस्ता आइस्ता इन दोनों के साथ कई बच्चे इस खेल में शामिल हो गए एक बच्चे ने मुझे दूसरे बच्चे की तरफ उच्छा ला दूसरे ने तीसरी की तरफ और तीसरे ने वापस पहले बच्चे की तरफ एक बच्चे ने मुझे दूसरे बच्चे की तरफ फेंका और मैं दिवार से जा टकराया मेरी तो जान ही निकल गई मैं दर्द से चिला उठा लेकिन बच्चों को तो कोई परवा ही नहीं इतने में हसन की आवास सुनाई दी अरे छोड़ो मेरा टिफन छोड़ो लेकिन तब तक तो मैं खिड़की से बाहर जा पड़ा था हसन बाहर से दोड़ा आया लेकिन इस से पहले के वो वहाँ पहुंचता एक लड़के ने मुझे टांक से इतनी जोर की ठोकर लगाई कि मैं फूलों की क्यारी में जा गिरा मुझे तो यू लगा कि मेरे जिसम की हर एक अहड़ी तूट गई हो शुकर है हसन वहाँ पहुंच गया उसने मुझे उठाया साफ किया और पर संभाल कर बस्ते मेर रख लिया जब हसन की अम्मी ने मुझे देखा तो वो बोली हसन अभी इस्तमाल के काबिल नहीं रहा मैं तुमें नया दिला दूँगी उन्होंने अगले दिन मुझे रदी वाली को दे दिया रदी वाली ने मुझे एक ठेले में डाल दिया और उधर तो सांस ही नहीं मुझे आ रहा था ऐसा लगा था पिछला जमाना फिर से आ गया है इसमें कुछ बोत्रें भी थी एक बोतल दर्सक कर रह रही थी क्योंके वो तूटी थी इसने मुझे धका देते हुए कहा जरा भाई देखे मेरे ओपर क्यों गिरे जा रहे हो मैं दबक कर एक बोतल के पास बैठ गया मैंने इस बोतल से पुछा खाला बोतल हम कहा हैं बोतल तो पहले ही घुसे में बैठ वी थी बोली अगर तुम मैं मालूम नहीं तो मुझे कैसे पता होगा जाओ किसी और से पुछो उस वक्त से आज तक मैं एक धेर पर पड़ा हूँ रहाय हुए कई महीने हो गए है मुझे नहीं मालूम कि अब क्या होगा अब तो मुझे कोई भी नहीं लेगा मेरे जिसम पर बने कार्टून भी मिट चुके है अब तो बस यही दुआ है कोई मुझे दुबारा कारखाने ले जाए और मुझे कोई नहीं चीज मेना दे जैसे हाँ मेरा दिल चाहता है कि मैं गुल्दान बन जाओ और मेरे अंदर रंग बरंगे फूल सजाए जाए अब पता नहीं है मेरे खौश कब पुरी होगी अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें और अपने दूसरे फ्रेंड्स के साथ शेयर करें मिलता हूं एक ने उडियो में बाई बाई